नमस्कार मैं साक्षी MNS News Live में आप सभी दर्शकों का स्वागत है खबरों के और बढ़ने से पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर 19 गंटों से नाले में फसा है दीपक, रिस्क्यू अपरेशन जारी सुरक्षा बोलों ने दो आतंकियों को किया धेर नोईडा डेपो को रासाई दिवाली, रिकोर्ड टोर 214 लाग की कमाई अब खबरे विस्तार से पटन शहर के राजे स्थीत गहरे नाले में शनिवार दोपर अचानक एक बच्चा गिर गया बच्चे को बचाने के लिए नगर निगम की टीम नाले में ऑक्सिजन लेकर उत्री है पुलिस और सानिया लोगों की मदद से बीते 19 घंटों से रेस्क्यू आपरेशन चलाया जा रहा है जनकाई के अनुसर दीपक खाना लेकर जा रहा था इसी दोरान एक सांड ने उसे नाले के पास टक कर मार दी इससे वो चार फिट गहरे नाले में गिर गया घटना के तुरंद बाद इलाके में अफरात अफरी मच गई है सानिया लोग नाले के तरफ दोर पड़े लोगोंने बच्चे को नाले से निकालने की कफायत शुरू कर दी है 19 घंटों से ज्यादा वक बीच चुका है जमू कश्मिर के शोपिया में सुरक्षा बलो को बड़ी कामयावी मिली है सुट्रों के मुताबिक सुरक्षा बलो और आतंकियों के बीच मुड़ बेड दक्षीनी कश्मिर के शोपिया जिले के रेबद इलाके में हुई इन आतंकियों से सेना, यसोजी और स्रप्यफ की सयूग 13 ने मुकाबला किया सुरक्षा बलो में आतंकियों को पकड़ने के लिए जाल बिचाया गया था रविवार को सुबह मुड़ बेड में मारे गए दोनों आतंकवादियों की पैचान हो गई है नवाजवागी शापियन इलाके का रहने वाला था तो वही दूसरा यवारवानी पुलवामा में रहता था बताये जा रहा है आतंकवादि संगटन अलबरत से जुड़े हुए थे सुरक्षा बलो ने मुट भेड के दोरान भारी मात्रा में हतियार और गोला बारुद बरामत किया दिली NCR के नवीड़ा में दिवाली के ह़कते में घर आने जाने वाले लोगों की इतनी भीड थी कि इस दोरान नॉयड़ा डिपो ने अधिक्तम कमाई का नया रिकॉर्ड बना डाला दिवाली के ह़कते में नॉयड़ा डिपो की 40 लाक रुपए की कमाई हुई अब तक की इतिहास में 99 डिपो का ये अधिकतम कमाई का रिकॉर्ड है दिवाली और भहिया दूजपर गर गए लोगों के लोटने की वजह से ये रिकॉर्ड कायम हो पाया है वही फेस्टिवल सीजन में 1 नवंबर से 12 नवंबर के बीच चलाए गए विशे सप्ता के दोरान पिछले साल के मुकाबले 23 लाख रुपई की अधिक कमाई की है ख़वरों में आज के लिए इतना ही MNS News Live देखने के लिए आज ही Play Store से MNS India आप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें नमस्कार